नमस्कार दोस्तों मैं हूँ जैवीर और आप देख रहे हो हिंद कैम का यूट्यूब चैनल इस वीडियो में बात करेंगे लेजर कटिंग सोलुशन के बारे में यानि की शीट मेटल प्रोसेसिंग के जो सी एंसी प्लांट होता है उसके बारे में हम आपको ये बताएंगे कि आपको इस तरह की मशीनरी लगाने के लिए कितना बजट चाहिए साथ में आपको कौन-कौन सी मशीने लगानी चाहिए आपको कितनी जगें की रिक्वाइमेंट होगी और साथ की साथ आपको कितनी मैन पावर और हुमेन रिसोर्सिज लगेंगे तो पूरी जानकरी के तो हमें फाइबर लेजर कटिंग मशीन चाहिए उसके साथ हमें CNC बेंडिंग मशीन चाहिए जो शीट मेटल को बेंड करने का काम करेगी और अगर आप थोड़ा सा एडवांस प्लांट खोलना चाह रहे हैं तो आपको टेरेट पंचिंग मशीन भी चाहिए टेरेट पंचिंग मशीन के साथ अगर आप एक वेल्डिंग की वरक्शोप भी रखते हैं तो आपका एक तम से परफेक्ट बिजनस प्लान होगा तो हम अब आगे एक एक करके इन सारी मशीनों के बारे में बात करेंगे कि कौन सी मशीन में कितना स्पेस चाहिए कितना आपका बजट चाहिए ठीक हैं तो हम अब एक एक करके मशीन के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं फाइबर लेजर कटिंग मशीन के बारे में तो अगर आप जोबवर के हिसाब से एक fiber laser cutting machine ले ना चाहरा है तो आपको कम से कम d1.5 kWh या दो जो घ्र्ञ तीन kWh szyb पावर सोर्स की laser machine लेना सही रहेगा और हम आपको recommend करते हैं अगर आप जोबवर के हिसा लेजर machine ले रहे हैं तो आप उस लेजर मशीन के साथ एक्शेंज टेबल जरोर ले जरूर लेजर मशीन का मैं नहीं साथ खाना लेकिन सबसे जाधा टाम sheat काटने की बचाए sheet को लोडिंग अनलोडिंग में लगता है तो अगर आपके पास एक्शेंज प्लेटफरम वादी मशीन होगी तो sheet की लोडिंग अनलोडिंग बड़ी फास्ट हो जाएगी आपको टाइम से होगा क्योंकि CNC में टाइम सेव करना एक मेन परपस है इसलिए आपको अगर आप जो वर्क के परपस से लेजर कटिंग मशीन ले रहे हैं तो आपको एक्शेंज टेबल वाली मशीन जरूर लेनी चाहिए अब हम बात करते हैं लेजर सोर्स के बारे में तो हम आपको रेक्मेंड करेंगे कि अगर आप कम वाटेज यानी डेड़ दो या धाई किलो वाट की मशीन ले रहे हैं तो आप रेकस या मैक्स फोटोनिक्स का सोर्स लें क्योंकि ये आपके बजट में आएगा आप IPG सोर्स हाईर पाउर मशीन के लिए ले सकते हैं लेकिन अगर लो पाउर में आप IPG लेंगे तो आपको उसकी कोई खास एडवांटेज जैसे कि हमारी नोलेज के हिसाब से कोई खास एडवांटेज आपको मिलेगी नहीं तो जैसे आप 1.5 किलो वाट की मशीन एक्शेंज है हमारी CNC बैंडिंग तो CNC बैंडिंग जन्यली जो जो वर्क के लिए CNC चाहिए होती है आपको मल्तीपल CNC बैंडिंग मशीन चाहिए होती है क्योंकि बैंडंडिंग का काम कटिंग के काम से relatively slow होता है तो आपको यह एक्लिक मेंड इस एप 10T nih 근데 मशी जो एक एक छोटी यानि 2 मीटर यानि 6 या 6.5 फुट की 60 या 70 टन की बेंडिंग मशीन, CNC बेंडिंग मशीन भी लें तो इस तरह की बेंडिंग मशीन एक तो आपकी बिजली कम खाएगी, पावर कम खाएगी तो आम तो पर एक अच्छी बावर्की लेजर मशीन के साथ आम तो रूपर एक या दो बेंडिंग मशीन चाहिए ही होती है साथ में आपको बेंडिंग मशीन के साथ-साथ अलग-लग तेरह कि टूल्स यानि डाई और पंच भी चाहीएंगे जैसे hemming के लिए यानि की sheet को 180 degree पे मोडने के लिए साथ की साथ आपको कुछ अलग angle के tools भी अलग angle की अलग thickness की bending के लिए अलग-अलग dive punch का set भी चाहिएगा तो अब हम बात करेंगे की bending machine पे कितनी cost आएगी तो अगर आप 60 ton की bending छोटी bending machine की बात करते हैं तो आप 12 या 15 लाग plus GST के रेंज में खरीच सकते हैं वहीं अगर आप बड़ी bending machine जैसे 100 ton की bending machine की बात करते हैं तो वह आपको 17-18 लाग plus GST में मिलेगी वहीं अगर आप थोड़ी और बड़ी bending machine लेते हैं जैसा की job work में required होता है तो आपको 25-30 लाग plus GST के budget में आएगी तो आप हम इसके बाद बात करते हैं टेरेट पंचिंग machine के बारे में तो टेरेट पंचिंग machine क्या होती है टेरेट पंचिंग machine एक general punching machine होती है जिसमें बहुत सारी जो पंचिंग की shapes लगी होती है जैसे capsule shape या star shape इस तरह की बहुत सारी shapes लगी होती है और आप program के हिसाब से उन shapes को choose कर सकते हैं और जो पंचिंग के जो पंच होते हैं जो पंचिंग के लिए जो पंच होते हैं वो एक टेरेट शेप यानि एक गोल शेप में लगे होते हैं और प्रोग्राम के हिसाब से जो पंच होना है वो पंच अपने आप टेरेट में सेट हो जाता है घूम के अपने आप टेरेट में सेट हो जाता है तो आप इससे versatile punching कर सकते हैं ध्यान रखेगा टेरेट पंचिंग मशीन एक cost equipment है जिसकी कीमत 50 लाग रुपे से उपर ही होगी तो टेरेट पंचिंग मशीन आपको चाहिए कि आपका काम स्पीड अप होगा और टेरेट पंचिंग मशीन पे cutting की cost laser cutting machine के comparison में बहुत कम आती है लेकिन ये उतनी versatile नहीं होगी जितनी versatile आपकी laser cutting machine है तो अगर आपके पास job work का काम बहुत है तो आप टेरेट पंचिंग मशीन भी लगा सकते हैं अपनी cutting cost कम करने के लिए तो अब हम आपको समझाएंगे कि जो हमने machinery के बारे में बताया है ये machinery use का होती है तो ये machinery generally steel के furniture बनाने में electrical के panel बनाने में या commercial kitchen equipment बनाने में या घरेलू sheet metal के equipment बनाने में आपको इस तरह के processing plant की requirement होती है साथ की साथ आपको बहुत सारे government के job work जैसे की railway के job work या metro के job work भी इस तरह के काम में मिल जाते हैं साथ की साथ कुछ बड़ी कंपनियां जैसे auto parts बनाने वाली कंपनियां आपको बिल्कुल जरूर काम आएगी तो अब हम बात करते हैं कि आपको space की कितनी requirement होगी तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आप एक job work practical job work के हिसाब से मानलो आप 2 kilowatt की laser cutting machine लेते हैं जिसमें exchange platform भी added है तो इस तरह की machine के लिए आपको लगबग 400 square yards की जगें की requirement होगी जहां पे हमने consider किया है जो unprocessed seat है उनकी cutting के लिए raw material input में आ रहा है उनका storage space उसके बाद cut metal का storage space या उनकी sorting के लिए जो storage space चीए होता है साथ की साथ हमने इसमें दो vending machine को भी include किया है और एक turret punching machine को भी include किया है तो इन चार equipment के लिए आपको लगबग 400 square yard की requirement होगी वहीं अगर आप अपनी sheet metal job work के साथ क्योंकि आप welding का काम भी add कर सकते हैं तो welding का काम add करने के लिए आपको लगबग 200 से 300 square yard की और requirement होगी तो अगर आप अपनी जो laser machine का job work के साथ साथ आप bending, turret punching और welding की भी service देना चाह रहे हैं तो आपको कुल मिलाके 800 square yard floor space की requirement होगी तो अब हम बात करते हैं manpower की और इसके अलावा हमें और क्या चाहिए तो आपको इस तरह के software की और skilled manpower की जो की इस तरह की software को यूज करके आपकी designing कर पाए तो अगर आप जैसे हमने बताया कि शुरू में आप 3 या 4 machine से start करें तो उसके लिए आपको एक या 2 designer आपका काम निकाल सकता है उसके साथ साथ आपको CNC machine के लिए कम से कम एक या 2 operator की वहीं हर एक bending machine के लिए आपको 2 operator की requirement होती है तो आपके इस पूरे automated plant में अगर welding को exclude कर दें तो आपको लगबग 8 से 10 लोगों के requirement होगी जिसमें से कुछ लोग designing वाले लोग बिल्कुल white color होंगे जिनकी salary थोड़ी higher range में आएगी वहीं जो machine के operator है उनकी salary starting range में ही आती है अब हम बात करेंगे कि अगर आप इसके साथ welding floor भी add कर रहे हैं तो आपको 3 या 4 या 5 welding set की requirement होगी और साथ के साथ welder और helper की requirement भी आपकी welding machine की count के इसाब से होगी तो जैसे हमने बात करी कि अगर हम 4 machine का set लगाते हैं तो हम लगबग 4 welder और 4 helper और 4 welding machine की सायता से अपना जो welding वाला फ्लोर है जो वर के साथ चला सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में हमने आपको जानकारी दी कि आप CNC पे laser job work का का काम कैसे start कर सकते हैं आपको लगबग कितना budget चाहिए आपको कितना space चाहिए कितनी manpower चाहिए तो अगर आपको इससे related कोई और भी जानकारी चा से सीधे पूछ सकते हैं साथ की साथ आप हमारी website को विजिट करके भी important जानकारी हासिल कर सकते हैं आशा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपके काम आई होगी अगर आप sheet metal के business से जूड़े हैं या engineering के student है या भविशे में CNC मशीन या laser cutting मशीन लगाना चाह रहे हैं या इसी तरह हैं के equipment में interested हैं तो हमारे इस YouTube चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करिएगा हम समय समय पे आपको important जानकारी इस field से related जरूर देते रहेंगे हमारे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद थैंक यू